नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 नौमबर 22 के आपकी श्रम्पू नाशी फल के बारे में शुरुआत करते हैं आज की बहुत अच्छे ग्यांशी दोस्तों मनुश के पाश शब्ची बड़ यही प्रेडित करेंगी जया दोस्तों इंशान की शंपती नो दोलत है नो धन है उसी शंपती तो उसका हस्ता हुआ परिवार और शंतुष्ट मन है अगर मन शंतुष्ट हो जाए तो कभी भी किसी चिच का कमियाप महशुष नहीं करेंगी उनकी परवा मत करू जिनका इश्वाश आप पर तब भी रहे जब आपका वक्त भी बदल जाए प्रेमशी भरी हुई आँखे शरदा से जुका हुआ शर शयब करते हुए हाथ शर्मार्ग पर चलते हुए पाउं शत्य से जुड़ हुई जीव इश्वर को शर्वाधिक पशंद है शब को हशाना लेक लेकिन किशी का दिल मत जलाना यह जीवन की रीत है चिशा बोगे वेशाही पाउगे जिया दोसों तो दोसों आज का यह बीचार और आपको शर्चा लगा हुए इन पर यकीन हुआ हुआ हुए तो दोसों मीडियो को एक प्यारा शुलाई जरूर करे और इनके लिए पर accurate रहेगा उसक्तु प्रांती चरतर उति धिती प्रायरता चाहें काल के शुमय की बात के अर्थात दिन के आशुप समय की याश में आप शबी शुब और महत्मुन कारें को बोल जबी ना करें तो याशु में रहेगा शुबा के दस बचकर तालिश मिट लेकर दोपार के बारा बचकर दस मिट तक और चन्रमाइद दिन ब्रिशुब राशी क प्रांद मिथुन राशी में संजार कर जाएंगी दिन के विज़ित महरत की बात के अर्थात शुब समय की तो याश में रहेगा शुबा के गारा बचकर अर्था अर्थालश मिट लेकर दोपार के 12 बचकर 32 मिट तक याश में आप सभी महत्पन कारें को कर शकती हैं तो आपको लाब की प्राप्ति होगी शादी साथ कौन शी बातों को लेकर आपको शाओत रहना होगा शादी दोस्तों वीडियो के अंत में शुक्रवार्च सम्मंदित एक बहुत धर्ची उपाए है जिने करने शी आप धरहानी से बच पाएंगी तो दोस्तों वीडियो को आफी बनाने का प्रयाश भी करेंगे जो की बहतनी शायुद होगे दोस्तों आपको बता दें कि किसी पिरिव्यक्ति से मुलकात खुशी और ताजगी परदान के रने वाली है इसको प्राण दोस्तों यह शुमे आपके शाओधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों यह करें दोस्तों यह आपके लिए बहतर शावित होंगे और इसको प्राण दोस्तों यह शुमे आपके लिए दिंच्रे के लिए दूस्तों आपको बता दें कि पेशे से संब्मनित नियूजर बनाने के लिए आप अधिक परतन बढ़ाएंगे अटके हुए पेशे को वापस तरप्त करना आपके एच्मिश क्शंबह हो शगता है फिलाल दोस्तों बारे में सोचने आपके लिए तकलिव का कारन हो रहा है इसलिए भरतमान पस्तिति पर अधिक ध्यन दें कर उस पर ही काम करने की कोसिछ करे और इसको पर दोस्तों और आपके mor के इसामहोंगे अथ्वा केरियर समंधी परिशा में शफलता मिलने की पूरी शमोरा बन रही है आपको बता दें कि दोस्तों के साथ फिजुल घुमने फिरने में अपना शमय वर्त ना करें और यह शमय को आप अपने महत्पून कारियों में लगाएं जिया दोस्तों इन से आप उने जो भी म समय होंगे आपको बता दें कि किसी भी लेंदेन या फिर पेसे से समय वायवार करते समय आप जो है सावधन रहें या पर इंचा परेज रखें दोस्तों यदि काम बैंक लोन से समय हो तो दोस्तों उसके लिए उच्छ अधिकारियों के शाथ बात करके ही आप आगे बढ़ आपको होशकती है उनको टाला भी जा सकता है लेकिन आपको यश्र में प्रयाश करने की आवशकता होंगी और इसको प्राहन दोस्तों यश्र में आपके लिए समय होगे आपको बता दें कि घर में रिष्तेदारों की भी आवाज आही देहेगी इसको प्राहन दोस्तों यश्र में बच्चों की समस्याओ कू शांती पूर्ण तरीके से सुलजाए डांड फर्कार करने से उनके अंदर हिंता की भावना उपसकती है तो यश्र में इन पर परहेज करें इनसे साव नहीं रहें किस शवी परकार के भौतिक सुखों की प्रापति आपको इसमें हो सकती है केरियर समन्दी जो भी आप निरले लिये हैं उनमें आप शफल भी हैश्मे होंगे परिवार के लोगों को जिस तरह की जिवन शेली आप परदान करना चाहते हैं दोस्तों उस तरह के अपने जिवन में बादा उलाना आपके लिए शंबह होगा इसको प्राद दोस्तों याश्व में आपके लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बता दे कि किसी सूप समचार के मिलने से गर परिवार में भी खुशनमा भरा बात और रहेगा कर में किसी धार्मिक आयुजन सम्मदी कोई भी कारे बन सकती है या पर योजना बन सकती है दोस्तों आपकी मेहनत वपिर परिश्रम से कोई महत्पुन कारे भी आपका शंपन हो शकते हैं इसको प्राद दोस्तों याश्व में आपके लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बता दे कि जल्दी सफलता हासिल करने के चकर में अनुचित साजमों का परियोग ना करें ये आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों के सुजाव पर भी गंपिरता से विचार करना याश्मे आपके लिए जरूरी होगा दोस्तों अचानक से ही कुछ खर्चे भी आपके शामने आएंगे इसलिए फिजुल खर्चों पर अंकुष लगा कर रखें दोस्तों ये आपके लिए यश्मे अत्यूर्तम होंगे और इसको पर दोस्तों ये आपके लिए जरूरी होगे दोस्तों आपको बता दें कि यश्मे विस्तार शमन्दी कोई भी उचना अस्तागीत दे रखें ये आपके लिए बैतर होंगे क्योंकि दोस्तों ये जो समय होंगे पिस्तियां उतना अनुकूल नहीं है जितना आप शमझ रहे हैं नोकरी पेशावेक्तियों से बहुत सता अधिकारी वर्ग भी पशन रहेंगे पर्मोशन मिलने के भी योग मन रहे है इसको प्राण दोस्तों ये शमय है आपके केरेटेली जो समय होंगे आपके वयोशाई के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दे कि कोई भी प्रॉप्टी शमन्दी डील फाइनल करते शमय बहुत अधिक शावधानी रखने की जर्द होंगी दोस्तों पेपर से समधित करवाई ध्यान पुरुवागी करें अन्य था दोस्तों आपको नुक्षान हो शकता है अन्य वयवशाई के गतिदियां सुचारू रूप से इसमें चलती रहें तोकरी पैसे वेक्तियों को किसी प्रकार की गलत्ती की वज़े से उच प्राति बुक्ता दें तो था हुआ उप्षा की गतिदियों पर भी आपको अपनी पेनी नजर रखनी चाहिए नोकरी पेशाव एक्ति भी ऑफिस में जो है प्लिटिक्स के सिकार हो शकते हैं तो दोस्तों यश्रमी आप ऑफिस में अपने जो विरोधी वर्ग हैं उनसे सा विर्वार पर पढ़ सकता है और वह भी नकात्मक परवाब पढ़ेगा इसको प्राहन दोस्तों यश्रमें आपकी लव लाइफ प्लिजर जमोंगे दोस्तों आपको बता दें कि उनसाती की और स्वास्ता की विजशे घर पर अस्त व्यस्त भी रह सकता है उनके तदा घर के कारियों में शयोग देना आवश्य होगा प्रेमी प्रेम का की भावन तोक शम्मन भी यश्रमें महदूर रहेंगे इसको प्राहन दोस्तों यश्रमें आपकी लव लाइफ प्लिजर जमोंगे दोस्तों आपको बता दें कि यश्रमें जिवन साती के शाथ किसी बात को लेकर करता करार भी उत्वपन हो शक्ति ध्यान रखें कि घर की व्यस्ता प्रहिण का प्रभाव ना पड़े विप्रित लिंगी व्यक्तियों से व्यावार करतेश में मलेदा का ध्यान रखना यह में आपके लिए जरुरी साबित होगा और इसको प्रांदोस्तों यह में अगर आप स्वास्त के लिए लूंगा आपको बता दे कि अपने काम को वजब ले से नसव में खिचाओ और दर्द जैसे समस्या रहे हैं समय च्बएभ आराम भी आपको लयाना चाहिए और आपको व्यास्ता के लिए स्वीमे बहत भी भेदर करना चाहिए और इसको इसको प्रांदूसर यश्र में आपके हेल्थ के लिए आपको बता दें कि आपका अत्म श्वास और सकार्तमक सोच आपको मांसिक और सारी गृप से श्वास्थ भी यश्मे रखेगी तो दोस्तों इन सभी बातों पर ध्यान दें यह आपके स्वास्थ के लिए बैतर होंगे और इसको प्रांदूसर यश्मे आपका भागयशाली रंग रेगा पीला और भागयशाली अंक रेगा आठ तो आई-दोस्तों बात करते हैं कि धरानेश यह बचने के लिए आपको कौन सी उपाएं को करना चाहिए दोस्तों आप शिभी को बता दें कि शुक्रवार को महाल लक्षमी परशन होती है और पेशों की तंगी दूर करती है और जो भी सादक होती है उनकी जुनकाल में कभी भी कश्ट नहीं हाती है तो जरूर ही इस उपाएं को कीजिएगा धन्यवाद आपका आनेवाले श्मे शुब रहे